दोस्तों, हमारे न्यूज़ यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमारे सैन्य अधिकारी हैं, जो फौजी हैं, उनके लिए है, जवानों के लिए है। दोस्तों, जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से जो सैन्य अधिकारियों की रिटायरमेंट उम्र पर जो बढ़ाने पर विचार कर रही है सरकार, इसको लेकर बड़ी अपडेट निकल कर सामने आई है। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। हम आपको इस वीडियो में डिटेल से बताते हैं, तो जुड़े रहिए हमारे साथ इस वीडियो के लास्ट तक। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय से संबंधित न्यूज आती है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो आइए दोस्तों, देर न करते वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आप देख रहे हैं सैन्य अधिकारी की रिटायरमेंट उम्र बढ़ाने पर विचार, अगले साल लागू हो सकते हैं नए नियम। तो दोस्तों, जो प्रस्ताव में वायुसेना है, नौसेना है, उसमें कर्नल और जो सम कक्षाओं की जो सेवानिवृत्ति की आयु बढ़ाने पर विचार कर रही है, इसमें जो चम्मन से बढ़ाकर सत्तावन किया जाएगा। वहीं ब्रिगेडियर और उसके जो समकक्षों को अब जो मौजूदा छप्पन वर्ष से अट्ठावन वर्ष की आयु में सेवानिवृत्त जो करने का प्रस्ताव है। वहीं मेजर जनरल के पद पर काबिज अधिकारी जो उनसठ वर्ष की आयु में रिटायर होंगे। दोस्तों, भारतीय सेना में जो शामिल सैन्य अधिकारी की रिटायरमेंट उम्र बढ़ाने के प्रस्ताव पर मिली जो सकारात्मक प्रतिक्रिया के बाद अब डिपार्टमेंट ऑफ मिलिट्री अफेयर्स जो इस प्रस्ताव को 2021 में लागू करने की तैयारी में है। सरकार के सूत्रों ने आज तक और इस जो इंडिया टुडे को बताया है कि कर्नल, ब्रिगेडियर और मेजर जनरल रैंक के अधिकारियों को और सेना, नौसेना में जो उनके समकक्ष अधिकारियों की सेवानिवृत्ति की आयु जो क्रमशः तीन, दो, एक वर्ष के लिए बढ़ाई जाएगी। दोस्तों, सूत्रों के मुताबिक ये फैसला है कि इसमें जो C D S general Bipin Rawat के नेतृत्व वाले प्रमुख विभाग द्वारा लागू किया जाएगा और यह अगले वर्ष की जो शुरुआत है वो एक अप्रैल 2021 को लागू किया जाएगा। सेना में काम करने वाले जो कुशल लोगों को और अधिक समय तक सेवा में बनाए रखने के लिए यह प्रस्ताव है पेश किया गया है, जिसे अब लागू करने की तैयारी हो रही है। दोस्तों, प्रस्ताव में वायुसेना और नौसेना में कर्नल और जो समकक्षाओं की सेवानिवृत्ति की आयु बढ़ाने की बात कही गई थी, इसे चौवन से बढ़ाकर सत्तावन वर्ष किया जाएगा। और वहीं दोस्तों, ब्रिगेडियर और जो उसके समकक्षों को अब मौजूदा छप्पन वर्ष से अट्ठावन वर्ष की आयु में सेवानिवृत्ति करने का प्रस्ताव है।
दोस्तों, वहीं जो मेजर जनरल के पद पर काबिज जो अधिकारी हैं, उनसठ वर्ष की आयु में रिटायर होंगे। दोस्तों, इसमें हम आपको बताते हैं जो लेफ्टिनेंट जनरल पद पर रिटायर की जो उम्र है साठ वर्ष बनी रहेगी और इसमें कोई भी बदलाव नहीं किया जाएगा। वहीं जो लॉजिस्टिक टेक्निकल और जो मेडिकल ब्रांच में जूनियर कम्युनिकेशन ऑफिसर और जवानों की रिटायरमेंट की उम्र सत्तावन वर्ष कर दी गई है। दोस्तों, इसमें जो भारतीय सेना की ईएमई और एएससी और एओसी ब्रांच भी शामिल होगी और ये सभी प्रस्ताव जल्द से जल्द लागू किया जाएगा। संबंधित लोगों से इसके बारे में चर्चा की जा रही है। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी बड़ी लेटेस्ट अपडेट जो सैन्य अधिकारियों की रिटायरमेंट उम्र को बढ़ाने पर सरकार विचार कर रही है और इसको लेकर सरकार ने बहुत ही अच्छा फैसला लिया है, जिसमें सेना जो अधिकारी है वे सेना में रह के और अधिक सेवा दे सके। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। दोस्तों, ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। तो दोस्तों, मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।